आप देख रहे हैं इंडार्क राज कुमार के साथ तो चलिए बढ़ते हैं आज की कहानी के और दोस्तों ये घटना सन 2016 की है जब मैं अपने दादाजी की बर्सी पर गाउं आया हुआ था लेकिन बड़ी जल्दी वापस कॉलेज भी लोटना था क्योंकि मेरे एक्साम थे तो अगर मैं रुकता तो मुझे इसके बड़ी कीमत चुकानी पड़ती बस यही ध्यान में रखते हुए मैंने गाउं से निकलने का सोचा उस समय रात के 8 बच रहे थे घर वाले काफी समझा रहे थे कि गाउं खेड़ा है यहां 7-8 बचे के बाद परिंदा भी पाउं नहीं मारता आई दिन कुछ न कुछ अनुहनी इस गाउं में घटती ही रहती है यही कारण है कि रात को इस गाउं से सफर करना बड़ा खतरनाक साबित हो सकता है मैं हस पड़ा बला यह गाउं गलियों की बात ही तो वहां सेर में हम दोस्त ठाके मारकर उड़ा दीते हैं और मैं ठेरा साइंस का स्टूडेंट मैं तो भगवान को भी नहीं मानता तो बला भूतों को क्यों मानूंगा आज तक इतनी सफर किये पर कभी लगा बस इसी कॉन्फिडेंस के साथ मैं अपने घर से निकलने लगा लेकिन निकलने से पहले मेरी दादी ने मुझे अपनी कमरे में बुलाया उन्होंने मुझे कुछ नियम बताए पहला कि गाउं से एक बार बहान निकल जाओ तो जब तक अपने मंजल तक ना पहुचो तब तक गाउं का जिक्र भी मत करो दूसरा की रास्ते में कहीं भी पिसाव आए तो भूल से भी रोल पर मत करना अगर कोई बस आती दिखे और उस पे क्रोस का निसान जलके तो जितना दूर हो उस बस से दूरी रहो कहते हैं ऐसी बसें आधी रात के बाद इस गाउं में भ बाते करता हुआ वहां से निकल कर जाने लगा बस स्टेंड मेरी घर से दोड़ा लंबा था और आखरी बस बारव पच्चिस के होती थी इसके बाद वहां से बसें नहीं मिलते थी जिस दोस से मैं बात कर रहा था उससे मैंने जिक्र कर लिया कि मैं अभी भूतिया रास्ते पर हूँ हस्तु मैंने गाउं के लोगवाली बात उससे कही जैसे आदी रात को सरक सूमसान हो जाता है बगेरा बगेरा इसके बाद वो जित करने लगा मुझसे वीडियो कॉल करने की वीडियो कॉल पर आने के एक मिनट बात अचानक से वो मुझे देख कर चिला गया मैं कै जिफो उसका इसारा ही था जो कोई समझ नहीं पाया इसके बाद वीडियो कॉल उसने तुरंद कार दिया मैंने इसे कॉल करके इसकी वजह जाननी चाही उसने कॉल उठाया और फिर जो उसने कहा उसके बाद थोड़े समय के लिए मेरे कदम भी रुक गए मुझे उसने बता की तो मैं वहीं ज़ाड़ू में करने चला गया और पता नहीं दो मिनट बादी एक बिल्ली का छोटा सा बच्चा उसी ज़ाड़ी से आवाज निकलता हो निकला आप मैं बस इस्टोपर पहुंचा तो एक सपेद बस खड़ी थी मुझे बड़ी राहत की सांस मिली और ये द की हरकोई सिर चुकाए एक तम सांस किसी मूर्दी के तरफ बैठा हुआ था फोन पे समय देखने पर पता चला की इस समय रात के डेर बच रहे थे तब ही मैं ये सोचने लगा की गाउवाले और दूसरे तो दावा करते हैं की बारवजी के बाद कोई बस ही नहीं होती है फि बस जिन दिन लोगों के लिए नहीं है वाकि ये बड़ा हिला दिन वाला सिगनल था लेकिन अगले ही पल मैंने खुद को ये बोलकर सांथ कर दिया कि ये हो सकता है साथ किसी नमजाक में ऐसा लिखा हो सफर के दौरान अगर कोई बाचित करने वाला मिल जाए तो सफर का पत अब तो मैं भी पीचे हट गया क्योंकि उस आदमी की निगाहें और उसका चेहरत दोनों बड़ा ही बहनक दिख रहा था उसके आँखों के नीचे बड़े-बड़े काले गहरे थे मैं वहां से हटता हुआ सबसे आगे वाली सीट पर जा बैठा वहां पर खिलकी खुले हु से देखा तो मुझे उन में से कोई भी आदमी जिंदा ने लग रहा था किसी की जुबान बाहर पसरी थी तो किसी की आँखों की पुतलियां बोले तरह से गाइब थी कोई बहुत चादा कदमे लंबा था तो कोई बिल्कुल छोटा सा था ये दिरिस अगर अंधेरी रातों में कोई कलपना भी कर ले तो एकदम से कांप उठे तबी अचानक से किसी ने कान में पुकारा कोई आगरी चाहे तो बताओ दूस्तों इतना सुनते ही मैं जैसे एकदम से नीन से जागा और जागने के साथी अब मुझे बस में कंड़क्टर डाइवर के अलावा कोई दूस में का कोई ठेकाना ना रहा उस पर्ची पर मेरे तस्वीर थी और लिखा था मौत दो बच कर पांच मिनट इस समय एक बच के पचास मिनट हो रहे थे अब इतना कुछ मजाग नहीं हो सकता था मैंने कंड़क्टर को आवाज लगाते हुए कहा अरे बाई सब ये कैसा में के मकसक से आया हूँ प्लीज मुझे बचा लो उस कंड़क्टर न मुझसे अपने नजरे ऐसे फेल दी जैसे वो भी मेरे मौत चाता हो इसके बाद मैं बहुत रोया गिडगड़ा आया और आज पहली बार भगवान सब्द का नाम मेरे चुबान पर आया इतना सब देख कर तो हैवान को भी रहम आ जाए उसने मुझे धीरे से कहा हर रात दो बजे ये बच जंगल के बीचो बीच रुकती है तबी एक मुर्दो की टोली दरवाजी को जोर से खटकटाते हुए अंदर की तरफ दाखिल होती है और ये इस चीज की खोच परताल करती है कि क्या कोई जिन्दा सक्स मौजूद है इस बस में अगर कोई होता है तो उसे जंगलों में गशीट कर ले जाते हैं और फिर इसके बाद उसका क्या होता है ये कोई भी नहीं जान पाता उस आदमी का नाम निसान तक इस दुनिया से मिड़ जाता है अगर 500 साल तक भी उस सक्स की लगात में दाकिल हो तो खुद को इस परकार मूरती बना लो जैसी कि तुम जिन्दा नहीं बलकि एक जिन्दा लास हो रात के तीन बजे बस अपने आप इस सोमसान और तेज हवाओं के बाता परण में बुरे तरह से गयब हो जाती है इसलिए किसी तरह डैवर को चक्मा देकर बस सब सुनने के बाद तो मेरे तो पसी ने छूटने लगे इसके तुरंद बाद में एक जगे चपकर बैठ गया तब ही बस रुकी और एक घनी तरावने जंगल के बीचों बीच रुकी पता नहीं मुझे क्या हुआ मैं सीधा बस के गेट पर गया और दर्वाजा खुलते ही म मरने का डोंग करने के लिए बोला जाए तो ना जाने इससे भी कुछ ज़्यादा खतरनाक होगा बस से उतरने के बाद सामने एक जामुन का पेड़ था उसके इलाबा मेरे पास कोई आपसन नहीं था क्योंकि सरक सुमसान और अगर जंगल में भागता तो मेरे दोडने की आ और इसी बीच बुरी तरे गहल कुछ लोगों की टोली बस में दाकिल होती है कंड़क्टर को वो लोग टांगों से घसीटते हुए जंगल की तरफ ले जाते हैं पहले तो मुझे समझ नहीं आया कि उससे क्यों ले गए लेकिन बाद में मुझे ये समझ आये कि उसने मुझे मरने का टिकेट दे दिया था और मैं भाग गया इसी गलती के कारण उसे सजा भुगतनी पड़ती अब उन मुर्दों ने उस कंड़क्टर का क्या किया होगा ये तो मालूम नहीं लेकिन मुझे अब जाकर कुछ याद आया गोर से देखने पर पता चला कि बस के ठीक सामने काँच पर एक बड़ा सा क्रोस का निसान था मेरी दादी ने मुझे इसकी सक्त हिदायत दी थी कि मैं किसी ऐसी बस में ना चड़ू जिस पर क्रोस का निसान हो इसका मतलब होता है जिंदों की 9 एंटरी फिर सुबा से साथ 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 बजे तक मैं उसी जंगल में रहा और भोर हुई रोशनी का उजाला हुआ तो मैं घर पहुँचा सहर जानी के अब हिम्मत कहां रही थी मैंने घर पे किसी को वो किस्सा नहीं बताया सिवाए अपनी दादी के क्योंकि मज़े इसका सच जानना था दादी ने पहलो तो किसी पंडित को बलवा कर मेरा सुद्धी करण करवाया ताकि मेरे उपर कोई साया प्रभाव न डाल सके फिर उन्होंने कहा दरसल ये प्रथा पिछले 20 साल से चलती आ रही है रात 12 बजे के बाद इनसान में उतनी ताकक फूरती नहीं रह जाती जितनी की दिन में होती है गुमती नकर जाने के लिए एक बस रात को रवाना हुई 12.30 बजे के करीब लेकिन वो अपने मंजल तक पहुँचे उससे पहले गाउं के तालाब के पुल से गुजरते वक पुल तोटने के बज़े से बस नीचे जागिरी और 36 पैसेंजर समीत कंड़क्टर ड्रैवर समीत उनकी मौत हो गई बस इसके बाद से हर रात एक बस रात के 12 बजे से 3 बजे जिन्दों की तलास में रहती है और वो बस उसी पुल पर जाकर गयब होती है जो जिन्दा होता है वो अपने आप नीचे पोकरे में गर जाता है जबकि जो मर चुका होता है तो वो सभी बस समीत कहीं दूसरी दुनिया में बिलुप्त हो जाते है इसके साथ ही अब कह सकते हैं कि रात के बारा बजी के बाद कभी भूल कर भी बस से सफन नहीं करना चाहिए तब ही मैंने कंड़क्टर के बारे में पूछा तो उन्होंने बताए कि वो कंड़क्टर खोदे खेल खेलता है वो बचाता नहीं बलकि तुम्हें फसा रहा था उसके कहें मताबिक अगर तुम बैठे रह जाते तो परमात्मा भी तुम्हें बचा नहीं पाते इसका सबसे बड़ा कारण है कि कंड़क्टर उन मौतों का जिम्मेदार ठहरा गया दोस्तो ये वाकिय मेरी जिंदिगी का बेहट डरावनक किस्सा था अब मैं अच्छे तरह से समझ चुका होगी क्यों आखिर रात के बारबजी के बाद बस में सफन नहीं करना चाहिए तो दोस्तो इस कहाने में बस इतना है तब तक के लिए बाए एंड टेक गयल